गुड इनिंग फ्रेंड्स आपका फिर से वेलकम है इस यूटूब चैनल पर जिसका नाम है जी के बाई मयंग सर्थ दोस्कों हम लोग यहाँ पर राजस्तान इतियास कर रहे हैं और हमारा जो टोपिक चल रहा है वो चल रहा है राजस्तान के परमुख एतिहासिक पर करेंगे तो हमारा जो पहला शीला लेका रहा है उसका नाम है सामोली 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 शीला लेक कब का है तो 646 इस्वी का है कहां मिला तो यह मिला सामोली गाउं उदैपुर में ठीक है? तो सामूली गाओं उधैतूर ठीक है? अगर इसकी भासा की बात की जाये तो इसकी भासा है संस्कृत ठीक है? ये जो भी लेख है है संस्कृत भासा में लिखा गया है और अगर बात की जाये जानकारी कि इस अभी लेख से हमें किसकी जानकारी मिलती है? तो इस अभी लेक से हमें मेवार सासक मेवार सासक शीला दित्य शीला दित्य की जानकारी मिलती है ठीक है तो ये परमुक परमुक बाते हो गई शामोली सिला लेक के बारे में सामोली सिला लेक के बाद में नेक्स जो सिला लेक आ रहा है वो है एपराजित का सीला लेख ठीक है? एपराजित का सीला लेख भी हमें कहां से प्राप्त हुआ है तो ये भी हमें प्राप्त हुआ है उदे पूछ से important है इसमें से कई बार question exam में पूछ लिया जाता है देखो next जो है हमारा अभी लेख उसका नाम है एपराजित का सीला लेख कब का है साथ? तो ये है 661 इस्वी का कहां से प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है कुंडेश्वर महादेव मंदिर कुंडेश्वर महादेव मंदिर नागदा और नागदा पढ़ता है उदेपुर में ठीक है? उदेपुर से ये प्राप्त हुआ है भासा की बात की जाए तो इसकी भासा है संस्कृत लिपी कौन सी लिपी है? तो कुटिल लिपी है कुटिल लिपी क्या होती है? तो अच्छर जो होते हैं उनको ऐसे गोरगोर गुमा कर लिखा जाता ही हो इसी को क्या का जाता है पुटिल लिपी का जाता है तो इसकी लिपी कौन सी होगी पुटिल लिपी ठीक है अब यह जो अपराजित का सीला लेख है इसकी रचना किसने की है इसकी रचना जो है वो की गई है दामोदर के द्वारा दामोदर ठीक है उत्किन करता मतलब कि इसको पथर पर ठोप ठोप कर किसने लिखा है तो उत्किन करता जो है उसका नाम है भावभट ठीक है शोरी उत्किन करता का जो नाम है वो है यशोभट यशो भट ठीक है? तो ये मेलमेल इसके अपराजित के शिला लेक से सम्मंदित बाते हो गई आप इसमें एक दो बाते और ध्यान रख लेना कि यहाँ इससे हमें जानकारी क्या-क्या मिल रही है ये जो शिला लेक है ये सिलालेख हमें क्या-क्या जानकारी देता है? तो पहली तो जानकारी देता है मेवाड सासक ए पराजित की विजियों का, ठीक है? जो मेवाड सासक ए पराजित है, उसकी विजियों का जो उलेख है, वो किसने किया गया है? तो वो किया गया है अपराजित के शिलालेख में. और दूसरी जानकारी पहली जानकारी तो ये मिलती है दूसरी जानकारी हमें मिलती है ततकालिल मेवाड की मतलब उसकाल के मेवाड की सामाजिक आर्थिक राजनितिक इस्तती की जानकारी तो मेवाड के मेवाड की सामाजिक आर्थिक वे राजनितिक जानकारी मिलती है तो ये मेंल मेंल बाते हो गई हमारे अपराजित के सिलालेक से next हम बात करेंगे मंदोर सिलालेक देखो मंदोर से दो सिलालेक मिलें दोनों के उपर अपन बात करेंगे तो next जो हमारी heading है वो है मंदोर का सिलालेक मंदोर शीला लेग ने अब यह जो मंदोर है यहां से मंदोर पहली बात पढ़ता कहा है तो जोधपूर में पढ़ता है मंदोर जोधपूर में पढ़ता है अब मंदोर से बात की जाए तो मंदोर से आपको दो सिला लेग पराप्त हुए एक सिला लेग जो है यह तो 685 इस्वी का है और जो दूसरा सिला लेग है वो 827 इस्वी का है तो यहां से दो सिला लेग पराप्त हुए ठीक है पहले अगर ब तो ये मंदोर बावडि पर लिखा हुआ और अगर बात की जाए इसकी तो शीव विश्नुपुजा का उलेख मिलता है इसमें में ठीके और गुजर परतिहारों की जानकारी मिलती है आर्सो सेटीस इस्वी वाला जो सिलल एक है इसके संस्तापकता ध्यान दख लेना कि इसकी स्तापना किसने करवाई थी तो इसका संस्तापकता परतिहार सासक बाउक परतिहार सासक बाउक बाउप के द्वारा इस भी इस्तापना कराए गई थी और यहां से भी हमें विश्णु वै शिव पुजा का उलेख मिलता है ठीक है विश्णु और शिव पुजा का उलेख मिल रहा है तो यह हो गया हमारा मंदोर का सिलालेख मंडोर के बाद में next जो सिलालेख है वो है मान मोरी का सिलालेख और बहुत important सिलालेख है इसमें से exam में question कई बार पूछे जाते हैं तो next जो हमारा शिलालेख है उसका नाम है मान मोरी या मान मोरे का सिलालेख important है इसको important कर ले ना मान मोरी शिलालेख किसका सिलालेख है मान मोरी का मोरी या वन्स का सा सकता है जो असो को अगर ते ना चंदरगुप मोरी या उसी मोरी वन्स का ये सा सकता तो इसी का सिलालेख प्राप्त हुआ है ठीक है कब का है ये है साथ सो तेरा इस्वी का साथ सो तेरा इस्वी का ठीक है कहां से प्राप्त हुआ है ये जो सिलालेख है मान मोरी का सिलालेख कहां से प्राप्त हुआ है ये प्राप्त हुआ है मान सरोवर जील मान सरोवर जील तोड़ रचना इसकी रचना किस ने की तो पुश्प नामक वेक्ठी ने की उथकिन करता उथकिल करता इसको खोद-खोद कर लिखने वाला वेक्ठी कौन है तो वो भी ध्यान दकलेना आप शिवादित्य उत्पिन करता का नाम क्या हो गया शिवा दित्य हो गया ठीक है यही पर आप ज्यान रखना खोज करता इसका खोज करता कौन है इसको किसने खोजा था तो इसके जो खोज करता है उनका नाम है करनल जैम्स तोड ठीक है करनल जैम्स तोड घोडे वाले वावा करनल जैम्स इसको खोज लिया, खोजने के बाद में करनल जैम स्टोड इसे इंगलेंड ले जाना चाता था अपने साथ में, लेकिन ये बहुत ज्यादा भारी था, तो बहुत ज्यादा भारी होने के कारण, जो करनल जैम स्टोड है, उसने इस सीला लेक को पानी में फेक दिया, समुदर म में फेका गया था most important question है ध्यान लखना मान अमोरी का सिला ले क्योंकि बहुत ज़्यदा भारी था यह तो कर्णल जैम्स टोड यहीं पर लिख देते हैं कि टोड ने इसे समुद्र में फेक दिया और अगर बात की जाए इसके बारे में तोड की पुस्तक का नाम ध्यान लखना तोड की कौन से पुस्तक है कर्णल जैम्स टोड की पुस्तक है उसका नाम है एनाल्स एंड एंटीक्विटीज एनाल्स एंड एंटीक्विटीज और राजस्थान इस पुस्तक के अंदर इसने कर्णल जैम्स टोड ने इस गटना का वर्णन किया है कि बहुत ज़्यादा भारी था इसलिए मैंने इसको समुद्र में फेक दिया ठीक है तो कर्णल जैम् एंड एंटीकुटी जॉब राजस्तान ये इसकी पुस्पत का नाम हो गया अब हम बात करते हैं कि यहां से हमें क्या-क्या जानकारिया मिली है ठीक है यह जो मानमोरी का सिला लेकर इससे हमें क्या जानकारी मिलती है तो नंबर फर्स्ट आप ध्यान रखना चार मोरीय सासकों की जानकारी मिलती है इसे अब यह चार मोरेय सासक कौन-कौन से हो गए उनका नाम ध्यान में रख लेना महेश्वर बीव बोज और मान मान मतलब मान मोरी ठीक है तो इन चार मतलब मोरेय सासकों कि यहां से जानकारी मिल रही है सेकेंड नंबर ध्यान रखना कि समुद्र मंतन की गटना का उलेक मिलता है कहां से मिल रहा है तो मान मोरी सिला लेक से मिल रहा है और अगर बात की जाए तो देखो इसमें थार्ड नंबर आभ्यान रख लेना कि मोरियों द्वारा लगाए गए तो इसमें मेवार में क्या क्या कर लगाए जाते थे उन करों का वर्ड़न भी हमें यहीं से प्राफ्ट हो रहा है तो और अगर बात बेखो की जाए तो नेक्स्ट आपको ध्यान में रखना है, मान मोर्य के निर्मान कारियों का उलेक, निर्मान कारियों का उलेक भी हमें कहां से मिल रहा है, यहीं से मिल रहा है, ठीक है, मान मोर्य के क्या-क्या निर्मान कारियों हैं, तो पहला ध्यान रख लेना, मान सरोवर जील का निर्मान सेकेर नमबर आप ध्यान में रख लेना सूर्य मंदिर का निर्मान सूर्य मंदिर का निर्मान और यह जो सूर्य मंदिर का निर्मान है यह चितोरगर बुर्ग में करवा रहे हैं चितोडगाड गुर्ग काच निर्मान वद्धारग्गई-ध्याद का महान मोर्य तलाब का निर्मान उा एक स्काल में तलाब निर्मान समझे जाते थे तो ये बात होगी हमारे मानमोरी सीला लेक से रिलेटेड नेक्स जो सीला लेक है उसका नाम है कन सवा सीला लेक और कन सवा सीला लेक जो है ये पोटा से प्राप्त हुआ है तो नेक्स सीला लेक आगया कन सवा कणसवा लेक तब का है साविर तो कणसवा लेक जो है इसकी टाइमिंग आपको देखने को मिलती है 738 कहां से प्राप्त हुआ है तो ये प्राप्त हुआ है कणसवा शिव मंदीर कोटा कोटा से प्राप्त हुआ है ठीक है बासा की बात की जाए तो इसकी बासा है संस्क्रत ठीक है और अगर इसके बारे में बात की जाए तो मोर्य शासक धवल मोर्य सासक धवल की जानकारी मिलती है ठीक है और इंपोर्टेंट गर के एक लाइन लिख लेना ये लाइन जो है इसको इंपोर्टेंट कर लेना कि मोर्यों की जानकारी देने वाला मोर्यों की जानकारी देने वाला अंतिम अभिलेख है ठीक है राजस्थान में भी पूरे भारत में भी मोरियों की जो जानकारी देने वाला अंतिम अभिलेक है उसका क्या नाम है कणसवा लेक यही important है इसमें से बाकी खोड़ा सा आप लोग ध्या नकले ना कहां है बाकी इसमें से ज़्यादा कुछ important नहीं है मोरियों की जानकारी देने वाला अंतिम अभी लेख कोन सा है तो कन सवाव लेख है यह यहां से important question इसमें से बनता है नेक्स अगर बात की जाए तो बुचकला का लेख आता है बुचकला का जो लेख है यह हमें प्राप्त हुआ है जोदपुरसे बुचकला लेख तो बुचकला का जो लेख है यह कब का है तो यह हैसाब 815 इसवी का कहां से प्राप्त हुआ है तो ये प्राप्त हुआ है हमें जोदुपुर से तो बुचकला का जो सिला लेक है ये कहां से प्राप्त हो रहा है जोदुपुर से प्राप्त हो रहा है इसमें पंक्तियां कित्ती है तो बीस पंक्तियां है ठीक है और जानकारी किसकी देता है ये तो ये जानकारी देता है हमें गुजर परतिहार वंसकी हमें ये जानकारी देता है ठीक है और अगर वाग की जाए इसकी भासा तो इसकी भासा हो गई संस्कृत इसके अलावा बुचकला लेक में से ज्यादा आपको रखने की जरुत नहीं है ठीक है, कहां पर है बुचकला का लेख, बस यही द्यान रख लेना आप, इसके अलावा इसमें से भी कोश्चन बनने की मरला वो संभावना तमी है, नेक्स्ट अगर बात की जाए, तो अगला जो अभी लेख है वो है घटियाला शिला लेख, ये भी कहां से प्राप्त हुआ ह तो घटियाला गाओं, जोद्पूर से प्राप्त हुआ है, काफि इम्कोर्टेंट है, घटियाला शिला लेख, ठीक है, कब का है, तो 861 इस्वी, कहां से प्राप्त हुआ है, तो घटियाला गाओं, घटियाला गाओं, जोद्पूर, ठीक है, जोद्पूर के घटियाला गाओं से ये प्राप्त हुआ है, इसकी जो रचना है, इसकी रचना की गई है, मरग नामक ब्राह्मन द्वारा, मरग नामक ब्राह्मन द्वारा, ठीक है, उतकिर्ण करता, उतकिर्ण करता, इसको जो ख जोद कर लिखने वाले व्यक्ति थी उसका नाम ता कृष्ण नेश्वर गृष्ण नेश्वर किके संस्तापक इसको लगवाया किस सासक ने इसकी स्तापना किस ने करवाई तो गुजर प्रतिहार सासक पक्टुख और अगर बात की जाए तो इससे हमें क्या-क्या जानकारी प्राप्त होती है कि हमें इससे क्या-क्या जानकारियां प्राप्त हो रही है तो नमबर एक आप ज्यार नखना गुजर परतिहार वनसावली का उलेक ठीक है गुजर परतिहारों की जो वनसावली है उसका उलेक हमें कहां मिलता है घटियाला में मिलता है घटियाला शीला लेख में मिलता है और अगर बात की जाए तो मरग जाती के ब्रामनों का उलेख भी हमें कहां देखने को मिल रहा है तो मिर्ग जाती के ब्रामनों का उलेख है वो भी हमें घटियाला शीला लेख में देखने को मिल रहा है गटियला सीला लेख के बाद में जो अगला सीला लेख है उसका नाम है सारनेश्वर या सांडनात प्रसस्ती सारनेश्वर या सांडनात प्रसस्ती कहां से प्राप्त हुई है उद्रपूर से प्राप्त हुई है आहड से तो नेक्स्ट जो है वो हो जाएगा सारनेश्च्वर या सांड नाथ सारनेश्वर या सांड नाथ प्रसस्ती प्रसस्ती है प्रसंसा की गई है कब का है तो ये है 903 इश्वी का कब का है 903 इश्वी का है कहां से प्राप्त हुआ है तो ये प्राप्त हुआ है आहड उड़ापुषे ठीक है लिपी इसकी अगर लिपी की बात की जाए तो इसकी लिपी है नागरी लिपी भासा इसकी अगर भासा की बात की जाए तो इसकी भासा है संस्कृत ठीक है रचना इसकी रचना किसने की है तो इसकी रचना की है कायस्त पाल प्लस वेलक ठीक है कायस्त पाल और वेलक नाम के दो वेक्तियों ने इसकी रचना की है और बात करते हैं जानकारी इससे हमें क्या-क्या जानकारी प्राप्त हो रही है ठीक है तो पहली जो जानकारी है वो हमें प्राप्त हो रही है मेवार के सासक अलर या आलू रावल की ठीक है मेवार सासक अलर या इसी के एक नम आलू रावल भी मिलता है आलू रावल की जानकारी मिलती है second number आप ध्यान लकना की आलू रावल या अलर के मंत्री परिशर का उलेक मिलता है next third number ध्यान दख लेना मेवाड की नोकर शाही मेवाड की नोकर शाही वैवस्ता का उलेक मिलता है और अगर बात की जाए फौर्थ नमबर तो फौर्थ नमबर ध्यान दखना आहड को तामरवती राजभानी बताया गया है और अगर देखो बात की जाए तो यह जो आहड है उद्यपूर में है इस आहड से कई प्रसस्तियां प्राप्त हुई है लेकिन जादा तर प्रसस्तियां जो थी वो ठूटी ठूटी थी एक मात्र जो सही सलामत पूर्त सुरक्षित प्रसस्ति प्राप्त हुई है आहड से वो कौन सी है साड़नेश्वर या साड़नाद प्रसस्ति है इसके लावा सारी प्रसस्तियां कहीं न कहीं से पूटी पूटी प्राप्त हुई है तो यहीं पर इस्तार बनाकर लिख लो कि आहड से प्राप्त एक मात्र पूर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर हर सनाथ पहाडी सीकर पर आपको देखने को मिलती है 933 इस्वी की ये प्रसस्ति है तो नेक्स जो प्रसस्ति है उसका नाम है हर सनाथ प्रसस्ति हर सनाथ प्रसस्ति कब की है तो हर सनाथ प्रसस्ति है 933 इस्वी की कहां से प्राप्त हुई है तो हर सनाथ पहाडी हर सनाथ पहाडी सीकर से प्राप्त हुई है ठीक है बासा की बात की जाए तो इसकी बासा है संस्कृत हर सनाथ जी जो है ये चोहानों के कुल देवता है में चोहान वंस की जानकारी प्राप्त होती है तो अगर जानकारी की ब्राप्त की जाए कि यहां से में क्या-क्या जानकारी प्राप्त होती है तो नंबर एक ध्यान रखना चोहान वंस की जानकारी प्राप्त होती है नंबर सेकिंड ध्यान रखना कि चोहान सासक्था विग्र इसके द्वारा तोमर बंस के सासकों को हराए जाने का उलेक मिलता है तोमर जो थे ये दिल्ली साइड में सासन किया करते थे ठीक है तो विग्रह राज चतूर्थ द्वारा तोमर सासक को हराने का उलेक है और नंबर थर्ड इसको इंपोर्टेंट कर लेना नंबर थर्ड वाले को इंपोर्टेंट कर लेना वागड प्रदेश को वागड प्रदेश को वागड प्रदेश कहा गया ठीक है तो ये मेन मेन बात हो गई हमारी हर सनाथ प्रसस्ती से लिलेकेड हर सनाथ प्रसस्ती के बाद में जो next सिला लिखा रहा है उसका नाम है आदिवरा का सिला लेक ठीक है नो सो चोरानमिश्वी में प्राप्त हुआ कहां से प्राप्त हो रहा है ये भी आहड उदेपूर से ही प्राप्त हो रहा है तो नेक्स्ट है है मारा आदी वरा शीला लेक आदी वरा शीला लेक कब का है तो नो सो चुरान में इस्वी का कहां से प्राप्त हुआ है तो आदी वराह मंदीर आहड उदैपूर से ठीक है बासा की बात की जाए तो इसकी बासा है संस्कृत संस्कृत बासा लीपी की बात की जाए तो ब्राम्मी लीपी इसकी लीपी कौन सी हो गई ब्राम्मी लीपी हो गई ठीक है ओर अगर बात की जए इसका संस्थापक कौन है यानि कि इसको डलवाया किसने चुपफवा कर इसको मतलब बनवाedar कर इसको स्तापित किसने करवाया तो मेवाड का साशक था जिसका नाम था भर्तरी सेकिन्ट तो संस्थाफक मेवाड शासक भर्तरी सेकिन्ट के दुआरा इसको इस्ताफित करवाये गया है ठीकें? और अगर दे को इसमें बात की जाए तो इस अभीलेक से हमें क्या-क्या जानकारी मिलती है इससे क्या-क्या हमें जानकारी मिलती है तो दो जानकारी यहां ध्यान रखना पहली जानकारी वैशनव पूजा का उलेख विश्वु जी की पूजा विधी कैसे की जाती है पूजा का उलेख किया गया है और सेकेंड नमबर ध्यान रखना गंगोद भाव गंगोद भाव नामक तीर्थ का उलेक ठीक है गंगोद भाव नामक तीर्थ का उलेक जो है वो भी इसमें किया गया है ठीक है तो आज की क्लास में हम यही तक लेंगे नेक्स्ट कलास में हम इसके आगे के जो प्रसस्तियां है शीला लेक है उनको कवर करेंगे ठीक है तो जादा से जादा पढ़ाई करिए जादा से जादा मतलब पढ़ते रहिए और अपने करतवे पत्पर ऐसे ही बढ़ते रहिए अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया ह तो प्लीज वीडियो को जादा जादा लाइक कर दीजिए जादा जादा इसको सस्क्राइब कर दीजिए और जादा से जादा इस वीडियो को सेयर करिए जादा से जादा पढ़ाई करिए और अपने सफलता के पत्परियों ही बढ़ते रहिए ओके जी